तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी दोस्तों। आज हाजिर हैं हम नए क्लास के साथ और आज की क्लास हमारे navodayavidyalaya entrance exam 2023-24 के लिए पेपर देंगे, उनके लिए होगा दोस्तों। और आज की क्लास जो हमारी होगी टेस्ट पेपर, जैसा कि आप देख रहे होंगे ये 30 नंबर का टेस्ट पेपर होगा। जो इनके पार्ट होंगे वो ऐकिक नियम से होगा। ऐकिक नियम आप जानते हैं, और एलसीएम से और औसत से। इन तीनों पार्टों को मिलाकर के टोटल 30 प्रश्न होंगे प्यारे। और इन 30 प्रश्नों में से कुछ प्रश्नों को आज हम सलूशन देखेंगे, शेष प्रश्नों का नेक्स्ट क्लास में सलूशन देखेंगे दोस्तों। तो आज का जो सलूशन हम देखने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन होंगे। और ये पेपर अगर आप ध्यान से देखते हैं, पूरा चैप्टर वाइज मैं प्रैक्टिस करा रहा हूं दोस्तों। ये चैप्टर वाइज प्रैक्टिस जो मैं करा रहा हूं आपको बहुत मददगार होंगे, जो पेपर आपका अप्रैल में होने वाला है। आइए आज की क्लास का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन पहला देखते ही आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन का लेवल मैंने कैसा लिया है, किस प्रकार के क्वेश्चन आपके में होने वाले हैं, मतलब वही क्वेश्चन जो आपके पेपर में आया करते हैं दोस्तों। देखेंगे ए एक काम को 8 दिन में, बी उसी काम को 12 दिन में करता है। ए और बी दोनों साथ साथ मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। क्या कहा, ए ने कितने दिन में 8, बी ने कितने दिन में 12। ए और बी दोनों की बात कर रहा है प्यारे। क्वेश्चन करना नहीं, क्वेश्चन टाइम के अंदर करना हम सिखाते हैं। अगर दोनों का डेट दिया हुआ प्यारे तो क्या, या तो भिन्न की तरह जोड़ दो, 1/8 कर लो आप, 1/12 कर लो आप, और इसको हल कर दो, जो आएगा बाद में उसको क्या कर देना आपने, पलट देना। जैसे इसका एलसीएम कितना 24, आठ तिरी के 24, बारह दूना के 24, तो क्या हो जाएगा 5/24, और इसको आप पलट लोगे तो क्या हो जाएगा प्यारे 24/5 होगा कि नहीं होगा। आंसर आएगा 4 सही 4/5, जो कि विकल्प नंबर 1 आपका राइट हो जाएगा। वरना आप चाहो तो इसे ट्रिक से लगा सकते हो कि ए और बी अगर दोनों का काम दिया गया है और दोनों का मिल करके पूछे तो कुछ नहीं करना है, दोनों के कामों का आप क्या कर दो, गुणा कर दो। आठ गुणे बारह, आठ गुणे बारह और दोनों के कामों को नीचे जोड़ दो, आठ प्लस बारह, तो आप देखोगे ऊपर क्या मिल रहा है आपको, आठ गुणे बारह, आठ गुणे बारह, नीचे कितना हो रहा है प्यारे बारह आठ बीस, चार से काट सकते हो, चार पच्चे बीस, चार दूना के आठ, बारह दूना के चौबीस, वही बात कि चौबीस बटे पाँच, भाग देंगे तो क्या आएगा चार सही चार बटे पाँच। ये आपका आंसर विकल्प नंबर 1 में राइट हो जाएगा। आओ प्यारे नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं। बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन दिए गए हैं आपके लिए, ये आपके पेपर में आएंगे। ये रहा दोस्तों आपके पेपर का आज का दूसरा क्वेश्चन। यदि सात व्यक्ति सात व्यक्ति सोलह दिनों में यदि सात व्यक्ति एक कार्य सोलह दिनों में कर सकते हैं तो उसी काम को चार व्यक्ति कितने दिनों में करेंगे? ऐसे सवालों के लिए फार्मूला दोस्तों होता है एम वन डी वन बराबर M two D two, M one D one बराबर एम टू डी टू। इसको कहते हैं ऐकिक नियम का सवाल दोस्तों। अगर ऐसे लगाते हो तो बहुत जल्दी आंसर पाओगे, वरना ऐकिक नियम से भी लगेगा। सात व्यक्ति मतलब यम, कितने दिन में मतलब सोलह। अब है चार व्यक्ति तो चार, कितने दिन में ये आपसे पूछ रहा है, तो काट लो चार चौक को सोलह और सात चौक को क्या होगा प्यारे अट्ठाईस। विकल्प नंबर फोर आपका राइट हो जाएगा। एक तरीका एम वन डी वन बराबर एम टू डी टू से हो गया। अगले तरीके को भी देखो प्यारे, ध्यान से देखना, जो अच्छा लगे वो यूज करो। सात व्यक्ति थे, सात मैन थे, सोलह दिन में कर रहे थे। अगर ये काम हम एक व्यक्ति से प्यारे कराएंगे तो बताओ ज़्यादा दिन लगेगा या कम दिन? तो जब अगर ज़्यादा दिन लगेगा, सात व्यक्ति कर रहे थे सोलह में, अगर एक व्यक्ति करेंगे तो ज़्यादा, ज़्यादा के सेंस में प्यारे इनका क्या होता है गुणा। अब बताओ एक आदमी किसी काम को सोलह गुणे सात दिनों में करेगा, अब इसी काम को चार लोगों से कराएं तो कम दिन में होगा या ज़्यादा दिन में? कम दिन में, जाहिर सी बात है। एक लोग अगर इतना दिन में कर रहे हैं तो चार लोग तो जल्दी कर लेंगे ना। अगर जल्दी का सेंस आया तो प्यारे वहाँ पे क्या करते हैं भाग, और इतना बटा आप कर दोगे क्या चार, चार चौक को सोलह हो जाएगा और चार सत्ते अट्ठाईस, फिर आपका आंसर यहाँ पे अट्ठाईस आया, विकल्प नंबर फोर। देख रहे हैं एक एक सवाल को दो दो तरीकों से, और वो भी विद इन वन मिनट के अंदर कर पा रहे हैं दोस्तों। तो आइए इसी बात पर अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों ऐकिक नियम से एक और क्वेश्चन देखते हैं कि एक मजदूर की पाँच दिनों की मजदूरी दी गई। देखिए पाँच दिन की ये मजदूरी है, तो प्यारे अगर किसी की पाँच दिन की मजदूरी है और कितने दिन की पूछ रहा है, पच्चीस दिन की। बताओ पाँच दिन की है, अगर इसमें पाँच से गुणा कर दो तो कितने दिन की हो जाएगी, पच्चीस दिन की। तो पाँच दिन की जो मजदूरी है उसमें भी पाँच से गुणा कर दो तो पाँच पचे पच्चीस और पाँच छक्के तीस दो बत्तीस और पाँच एक कम पाँच तीन आठ, आठ सौ पच्चीस रुपये आंसर हो गया नहीं हो गया? बात तुरंत समझ में आ गई कि नहीं आ गई? पाँच से पच्चीस हम प्राप्त कर सकते हैं। कैसे प्राप्त कर सकते हैं दोनों प्यार प्यार से देखो आप, पाँच से मल्टीप्लाई करके आप प्राप्त कर सकते हो। पाँच से पच्चीस कैसे? पाँच से, इसीलिए एक सौ पैंसठ से अगर हम पाँच का गुणा करें तो जो आएगा पच्चीस दिन में, पच्चीस दिन में उतनी मजदूरी मिलेगी प्यारे। तो आप क्लियर हो गया कि आठ सौ पच्चीस रुपया मजदूरी हो रही है। या फिर यहाँ से पाँच दिनों का दिया था, पाँच दिनों का दिया था तो एक दिन का निकालते आप एक सौ पैंसठ बटे पाँच लिखते और काटते तो क्या होता, पाँच तिहाई पंद्रह, एक बच जाता, पाँच तिहाई पंद्रह, और फिर पच्चीस दिन का आप निकालते तो क्या करते, तैंतीस में पच्चीस से गुणा करते। प्यारे पच्चीस का पहाड़ा आता है, पच्चीस तिया पचहत्तर को पाँच हासिल सात, पच्चीस तिया पचहत्तर, सात कितना होता है बयासी। देखो फिर इनको भी दोनों तरीके से हम लगा लिए और वो भी एक मिनट के अंदर प्यारे। तो आओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आज का अगला क्वेश्चन प्यारे, पैंतीस मीटर कपड़े, एक नियम से ही है, पैंतीस मीटर कपड़े कपड़े में कितनी कमीज बनेगी, कमीज पूछ रहा है कितना, कै ठो, एक ठो, दो ठो, तीन ठो, चार ठो, सोलह ठो, सत्रह ठो, अठारह ठो, बीस ठो, कै ठो बनेगी। जबकि एक कमीज बनने में एक दशमलव सात पाँच मीटर कपड़ा लगता है। एक ठो कमीज प्यारे अगर आप बना रहे हो तो कितना कपड़ा लग रहा है भाई, एक दशमलव सात पाँच कपड़ा, एक दशमलव सात पाँच मीटर। अब सोचो अगर एक दशमलव सात पाँच मीटर कपड़ा में एक कमीज बन रही है तो एक मीटर कपड़ा में बताओ कमीज कम बनेगी या ज़्यादा? कम बनेगी। कम बनेगी का मतलब भाग, तो एक बटा एक दशमलव सात पाँच। अब सोचो आप कि पैंतीस मीटर कपड़ा में तो अब तो ज़्यादा कमीज बनेगी ना, तो ज़्यादा के सेंस में क्या करते हैं, गुणा, तो एक बटा एक दशमलव सात पाँच हमारा जो होगा इसमें हम कितना से गुणा करेंगे, पैंतीस से गुणा करेंगे। अब इस कैलकुलेशन को प्यारे यहाँ समझ लो कि यहाँ पे हो जाएगा पैंतीस और नीचे क्या हो गया एक दशमलव सात पाँच, क्योंकि पैंतीस का गुणा एक में होगा पैंतीस, नीचे एक दशमलव दो अंक दशमलव हटाने के लिए आप सौ से गुणा करोगे ना प्यारे ऊपर नीचे, तो ऊपर होगा पैंतीस सौ और नीचे एक सौ पचहत्तर हो जाएगा। ये जीरो हटेगा तो दशमलव हट जाएगा एक सौ पचहत्तर। अब ध्यान दो आप पूरे कैलकुलेशन को, अब फिर से एक बार आओ करते हैं हम। मतलब ये ऊपर हो गया आपका पैंतीस सौ, नीचे हो गया एक सौ पचहत्तर। अब ध्यान दो यहाँ पे पाँच सत्ते पैंतीस, यहाँ सात सौ, पाँच से काट ले तो कितना होगा, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच पचे पच्चीस, सात से काटे तो सौ और पाँच और पाँच से फिर काट ले प्यारे तो बीस बार में कट जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा बीस। मतलब पैंतीस मीटर में कितने कमीज बनाएंगे, बीस बनाएंगे। बहुत प्यार से दोबारा चला के इसे समझो प्यारे, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। एक और सवाल आपके सामने आ गया कि तीन पेन और पांच पेंसिल का मूल्य चौदह रुपया, तो बारह पेन और बीस पेंसिल। ध्यान देना प्यारे, तीन पेन से कितना पेन कह रहा है चार, कितना गुना है चार गुना, पाँच से बीस कितना गुना है चार गुना। इसका मतलब क्या समझ रहे हो आप, यहाँ पे बारह और प्लस कितना बीस, बारह पेन है और बीस पेंसिल है। देखिए ध्यान से, यहाँ पे पी है, यहाँ पर भी पी ही मान लो, कोई दिक्कत नहीं। इन्हीं का दाम यदि निकालना, दोनों में से देखो चार कामन हम ले सकते हैं। अगर चार कामन लें तो यहाँ पे हो जाएगा तीन पेन, क्या होगा प्यारे तीन पेन प्लस यहाँ से बीस में से चार कामन होगा तो चार पेंसिल होगा या नहीं होगा।
और तीन पेन और चार पेंसिल का दाम ऑलरेडी कितना दिया है, चौदह। तो यहाँ पे हम कर लेंगे चार गुणते चौदह और चार गुणते चौदह होगा चौदह चौक को छप्पन। आंसर आपका आ गया क्या, कौन सा आंसर आ गया, विकल्प नंबर दो। समझ पाए आप? तीन पेन और पांच पेंसिल का दाम चौदह। देखिए तीन से चार गुना हुआ तो कितना बारह, पाँच से चार गुना हुआ तो कितना बीस, दोनों चार चार गुना है इसलिए इनके दाम को भी चार गुना कर दें तो चौदह चौक को क्या हो जाएगा, छप्पन। बात आप समझ पा रहे होंगे। हमारी बातों को ध्यान से सुनिए और उसको अपने कॉपी पे करिए, बहुत प्यार से आप कर पाएंगे दोस्तों। तो अब अगला क्वेश्चन हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन प्यारे, यदि बारह सेवों का मूल्य दो सौ सोलह रुपया है तो तीन दर्जन सेव का मूल्य बताओ। बारह, बारह का मतलब क्या समझते हैं, एक दर्जन। क्या समझते हो प्यारे, एक दर्जन। देखो शब्दों का जाल है यहाँ पे। एक दर्जन का दाम कितना बोला, दो सौ सोलह। हे भैया एक दर्जन का दाम दो सौ सोलह तो तीन दर्जन का दाम तो दुनिया बता देगी यार। तीन का गुणा कर दो ना आप, दो सौ सोलह में यदि तीन का गुणा करोगे प्यारे तो तीन छके अट्ठारह होता है, तीन एक कम तीन एक चार होता है, तीन दूना के छः होता है, छः सौ अड़तालीस। विकल्प नंबर डी में जाओ ना प्यारे, विकल्प नंबर डी में जाओ, छः सौ अड़तालीस आंसर पाओ और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाओ। ये आज का रहा सबसे धुआंधार क्वेश्चन दोस्तों, समझिएगा। चार आदमी या सात औरत, चार आदमी या सात औरत काम पे लगते हैं तो साठ दिन में काम करते हैं। करा आठ गो आदमी लगा दो और सात औरत लगाओ आप, औरत उतना ही है प्यारे जितना पहले थी। समझो प्यारे बात को, सात आदमी लगाओ, आठ आदमी लगाओ और सात औरत। पहले क्या था, चार आदमी लगाओ या सात औरत। इसका मतलब है कि चार आदमी जितना काम करते हैं उतना ही काम सात औरत करती है। क्लियर है? और जो हमको निकालना है, ये आठ आदमी हैं और सात औरत, ध्यान देना, आठ आदमी हैं प्यारे और यहाँ पर क्या है, सात औरत है, प्लस सात औरत ना, और का मतलब प्लस। अगर औरत को औरत रहने दो आप, या फिर सात आदमी की जगह चार औरत रख लो। देखो सात आदमी है यहाँ पे, चार आदमी, अरे सात औरत है यहाँ पे, चार आदमी लिख सकते हैं ना, तो लिख दे यहाँ पे, तो आठ आदमी प्लस यहाँ पे चार आदमी और सात औरत चार आदमी के बराबर है तो लिख देते हैं, मतलब हो गए बारह आदमी। अब सवाल आप बनाओ, मतलब ये जो हमको दिया गया था ये पूरा अगर मिला दे आठ आदमी को मिला दे, सात औरतों को, तो ये बारह आदमी के बराबर काम करती हैं। अब सवाल देखो, चार आदमी को लेके लगाओ चाहे सात औरत को, अगर आदमी को लेके लगाते हो तो चार आदमी किसी काम को साठ दिन में करते हैं। तो मैं अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन में बताया M one D one, M one D one बराबर एम टू डी टू, बताया या नहीं बताया? तो बताओ एम वन का मान अगर हम आदमी को लेके लगा रहे हैं तो चार आदमी उस काम को कितना दिन में करते हैं? साठ दिन में। यहाँ पर कितने आदमी हैं? बारह आदमी, कितने दिन में करेंगे? कैलकुलेट कर लो भाई, बारह पच्चे साठ और पाँच चौक को बीस, कितना दिन में करेंगे भैया? बीस दिन में करेंगे। विकल्प दिख रहा है क्या? एक, पहला विकल्प राइट हो जाएगा। बहुत बढ़िया समझ में आया। वीडियो फिर चलाओ प्यारे, एक बार और समझो, बहुत मजा आने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आओ प्यारे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि नवीन चार घंटे में, चार घंटा में नौ किलोमीटर की दूरी तय करता है तो साठ किलोमीटर चलने में नवीन को कितना टाइम लगेगा भैया? देखो किलोमीटर दिया इसलिए किलोमीटर को लेके चलते हैं कि नौ किलोमीटर चलने में नवीन को लगता है चार घंटे। अब बताओ एक किलोमीटर यदि नवीन चलेगा तो समय कम लगेगा या ज़्यादा? जाहिर सी बात है एक किलोमीटर चलेगा तो कम समय, तो कम के लिए क्या करते हैं प्यारे? भाग, तो हो गया चार बटे नौ घंटा। अब बताओ एक किलोमीटर में अगर साठ किलोमीटर की बात आ जाए तो चार बटे क्या नौ गुणते होगा साठ, तीन से काटेंगे बीस बार में और तीन से काटेंगे तीन बार में। अगर बीस का गुणा चार में कर दें प्यारे अस्सी बटा क्या तीन भाग दो, छब्बीस बार भाग जाएगा, छब्बीस तीन अठहत्तर दो शेष बटा तीन, तो छब्बीस सही दो बटा तीन कौन बता रहा है? विकल्प नंबर चार कि छब्बीस सही दो बटा तीन घंटा आपका क्या होगा आंसर, छब्बीस सही दो बटा तीन घंटा। समझ पाए ना प्यारे? तब तो अगला क्वेश्चन की तरफ तो बढ़ना ही पड़ेगा। ये रहा दोस्तों आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न की एक राशि का एक तिहाई, ए भैया x अगर है तो x का एक तिहाई क्या होता है? X बटा तीन, इसका मान कह रहा है बारह रुपया। ए भैया तिरिया गुणा कर दो ना, तीन से बारह का तो छत्तीस, मतलब वो राशि कितना है? छत्तीस है। प्रश्न में बढ़ जाओ, उस राशि का एक चौथाई, ये भाई साहब छत्तीस का एक चौथाई कह रहा है ना, वो राशि छत्तीस ही आई ना, तो छत्तीस का एक चौथाई चार नवा छत्तीस, विकल्प नंबर दो राइट। बढ़िया सा क्वेश्चन है, चला के समझना प्यारे दोबारा, वरना पेपर में काम गड़बड़ होगा। आ चुका है ये पहले भी। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये रहा गुरु आज का अगला क्वेश्चन, बहुत प्यार से देखिए। navodayavidyalaya entrance exam यदि पास करना है तो ये प्रश्न आपको समझने पड़ेंगे और इसी चैनल पे आपको मैथ के सभी प्रश्न सही होते नजर आएंगे। जब आप पूरी वीडियो देखेंगे और एग्जाम में जाएंगे तो पूरा का पूरा नंबर मैथ के पाएंगे प्यारे, क्योंकि पहले भी बच्चों ने पूरा में पूरा मैथ में लाया है। चार किलोमीटर की दूरी बीस मिनट में, पैंतालीस मिनट में वह कितनी दूरी, समझो ना यार, समझो थोड़ा सा। बीस मिनट, बीस मिनट को कह रहा है कि चार किलोमीटर के बराबर है। तो आओ एक मिनट पहले बताते हैं कितना के बराबर होगा। चार बटे बीस किलोमीटर, तो चार पच्चे तो बीस हो ही गया। एक मिनट बराबर एक बटा पाँच किलोमीटर, तो भैया पैंतालीस मिनट, देखो पैंतालीस मिनट बराबर क्या होगा प्यारे, एक बटा पाँच गुणे पैंतालीस, तो पाँच नवा पैंतालीस होता है। विकल्प नंबर दो सही हो जाता है प्यारे। तो आओ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आ गया ये एलसीएम का प्रश्न। किसका प्रश्न आ गया प्यारे? एलसीएम का। बहुत झकास देखो ना, एलसीएम का पहला प्रश्न छत्तीस, एक सौ आठ, एक सौ अस्सी का लॉस क्या होगा? हमारा तरीका अपनाओगे क्या है आप? तो इसका बिरादरी वाले में गुणनखंड करो, नौ चौक को छत्तीस, क्या होता है बिरादरी देखना है तो चैनल पे जाके आप एलसीएम पढ़ लो प्यारे, समझ में पूरी बात आ जाएगी। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो दिया है एक सौ आठ, एक सौ आठ को क्या लिख सकते हैं, समझने की ज़रूरत है। सत्ताईस चौक को एक सौ आठ क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि सत्ताईस आपका तीन की बिरादरी, चार आपका दो का बिरादरी, यहाँ पे नौ आपका तीन की बिरादरी और चार आपका दो का बिरादरी। यहाँ पे भी समझते हैं एक सौ अस्सी को, एक सौ अस्सी कहता है कि इसमें कौन-कौन आएंगे, तो जरा देखने की कोशिश करिए। इसमें नौ आएगा, दो आएगा और कितना आएगा, नौ आएगा, चार आएगा और पाँच आएगा। ठीक है, नौ आएगा, चार आएगा, नौ तीन की बिरादरी, चार दो की बिरादरी, पाँच। एलसीएम वैसे आप जानते होंगे, जरा हमारा भी तरीका समझिए। अगर ऐसा काट लिए तो आंसर आ गया, ध्यान से देखो। दो की सबसे बिरा-, बड़ी बिरादरी क्या है प्यारे, इसमें चार, तीन की सत्ताईस और पाँच की पाँच, दो की चार, खत्म कहानी। दो जहाँ जहाँ पे होंगे दो की बिरादरी, तीन की सत्ताईस तो सत्ताईस, अब तीन की बिरादरी सब खत्म, बच गया पाँच। तो पाँच का गुणा पहले चार में करें बीस, अब बीस में सत्ताईस का करना है मतलब सत्ताईस में दो का करेंगे, सत्ताईस दूना के चौवन और एक जीरो चिपकाएंगे तो आंसर पाँच सौ चालीस पाएंगे। आओ प्यारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये रहा प्यारे आज का अगला क्वेश्चन कि सैंतीस, एक सौ ग्यारह, दो सौ बाईस का मसा। हमने क्या बताया था प्यारे, जो सबसे छोटा है उसी से या तो सब में भाग दो, कट जाए तो ठीक, नहीं जो पास में है दोनों का अंतर। तो सैंतीस से एक सौ ग्यारह यदि आप काटेंगे तो सैंतीस से एक सौ ग्यारह प्यारे कट जाता है। सैंतीस से ग्यारह क्या होता है, कट जाता है। कितना बार में कटेगा, तीन बार में। और सैंतीस से दो सौ बाईस काटेंगे तो वो भी छः बार में कट जाएगा। इसका मतलब कि सैंतीस हमारा क्या हो गया, मस हो गया प्यारे। तो आओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये रहा जबरदस्त क्वेश्चन। तीन घंटियां बारह, पंद्रह और अट्ठारह मिनट के अंतराल पे बजती हैं। नौ बजे एक साथ बजी हैं तो वे फिर कब एक साथ बजेंगी? समझो प्यारे। तो पहले तो हम ये निकालें कि ये घंटियाँ कितने समय बाद एक साथ बजती हैं। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, बारह, पंद्रह और अट्ठारह का एलसीएम निकालना होगा। चलो प्यारे, बारह को बिरादरी में तोड़ेंगे तो चार तिहाई बारह, पंद्रह को पाँच तिहाई पंद्रह, अट्ठारह को नौ दूना अट्ठारह। वाह रे मेरा बिरादरी का तरीका। तो दो की बिरादरी चार सबसे बड़ा, तीन की बिरादरी नौ और पाँच मिल गया। तो पाँच चौक को बीस, नवा एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी क्या प्यारे, मिनट। एक सौ अस्सी क्या मिनट। मिनट को घंटा में बदलें तो साठ से भाग और छत्री अट्ठारह। तीन घंटे के बाद ये घंटियां एक साथ बजेगी। तो नौ बजे बजी हैं तो तीन घंटा बाद मतलब नौ तीन बारह बजे। अगर नौ बजे प्रातः बजी हैं तो बारह बजे कब, दोपहर में बजेंगी। और विकल्प हमारा हो जाएगा तीन राइट। दोस्तों बात आपको पूरी समझ में आ रही होगी। तो आइए अब अगले क्वेश्चन को भी समझ ही लेते हैं प्यारे। चार अंकों की वह छोटी छोट से छोटी संख्या ज्ञात करें जो सात, दस, पंद्रह, इक्कीस, अट्ठाईस से भाग देने पर शेष ये बचता है। तो जिसका जो शेष बच रहा है प्यारे उसमें से घटाओ। सात से जब भाग दे रहे हो आप तो पाँच शेष बच रहा है। चलो दो बचेगा। इसी प्रकार दस से भाग दे रहे हो तो कितना शेष? आठ, ये भी दो बचेगा। और जब पंद्रह से भाग दिए तो तेरह, ये भी दो बचेगा प्यारे। और जब इक्कीस से भाग दिए तो उन्नीस, ये भी दो बचेगा प्यारे। और जब अट्ठाईस से भाग दिए तो छब्बीस, ये भी दो बचेगा प्यारे। बात तो हमारी समझ में आ गई आपको। तो फिर से बात समझिए कि ये जो दो शेष आया है ना, इसको आप एक तरफ रख लीजिए और ऊपर जो पहले दिया था उनका निकालिए एलसीएम। क्या निकालेंगे? एलसीएम। ध्यान दीजिएगा, एलसीएम। देखिए दिमाग थोड़ा सा लगाएंगे तो आंसर आपका आ चुका है। जब इनका एलसीएम निकालेंगे तो इसमें एक जगह दस है प्यारे, तो जो एलसीएम आएगा उसमें इकाई अंक पर जीरो तो जरूर, मेरा बात बहुत प्यार से समझना प्यारे, जो भी आएगा वो इकाई अंक पर जीरो तो जरूर आएगा। ये बात तो कंफर्म है कि एलसीएम जो आएगा उसके इकाई अंक पर जीरो जरूर आएगा। और वो चार अंक में हमको ले जाना है और इकाई अंक पर जीरो है तो समझिए कि और लास्ट में जो हमारा रिमाइंडर बचता है उसमें से घटाना पड़ता है। तो बताइए दस में से दो जाता तो क्या बचता? तो जो हमारा आंसर इकाई अंक पर आठ देगा वो राइट हो जाएगा। आइए इस बात को मैं थोड़ा और आराम से आपको बताता हूँ। सब में से अंतर आपने किया था, कितना आया था? दो। इसको आप पकड़ लीजिए और पहले जो दिया गया उनका एलसीएम निकालिए। किसका? सात, दस, इक्कीस, अट्ठाईस। एलसीएम में जाएंगे तो प्यारे सात तो सात की बिरादरी है, इसको पाँच गुणे दो करेंगे, इसको करेंगे सात गुणे तीन और ये करेंगे तो सात गुणे चार। क्लियर है? तो आप देख पा रहे हैं दो की बिरादरी सबसे बड़ी क्या है? चार, और तीन की बिरादरी तो तीन है, पाँच की बिरादरी तो पाँच है, सात की बिरादरी तो सात है। तो चार तिहाई बारह, पच्चीस साठ, और साठ में सात का गुणा करेंगे तो चार सौ बीस। आप तो चार सौ बीस होंगे नहीं, ये तो क्लियर है। तो चार सौ बीस आपका क्या हो गया? एलसीएम। और चाहिए मुझे चार अंकों की छोटी संख्या, तो आ जाइए फिर बात करते हैं। ये एलसीएम जो हमारा है चार सौ बीस, इससे चार अंक की छोटी संख्या पाने के लिए भाग दीजिए। जब चार अंक की छोटी संख्या में प्यारे जब किसी अंक से भाग दे के प्राप्त करना है तो भाग कितना बार जा रहा है? चार दूना के आठ, दो बार। अगर दो बार जा रहा है तो प्यारे तीन बार ले जाओ, एक बार ज़्यादा, तो चार तिहाई कितना हो जाएगा? बारह। मतलब आपका भाग देंगे तो बारह सौ साठ आ रहा है। इनको उल्टा घटाओ प्यारे, उल्टा घटाओगे जीरो में से जीरो छः, छः में से जीरो छः, दो में से जीरो दो, दो सौ साठ। और इसको चार अंक की संख्या में जोड़ोगे तो क्या पाओगे? बारह सौ साठ।
क्लियर है? इसका मतलब कि 420 से कटने वाली चार अंक की जो संख्या है वो 1260 है। लेकिन ध्यान देना है कि मुझे रिमाइंडर दो, सबका सात से भाग दें तो पाँच बचे, आठ से तो दो जो घटाना आया था उसको हम इसमें से माइनस करेंगे और बारह सौ अंठावन हमारा क्या रहा है आंसर, जो मैंने पहले ही आपको बता दिया था प्यारे। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बार बार इसको देखना, तो इसको बार बार दोस्तों प्यार से देखने की कोशिश करना। और आज रहे ये चौदह क्वेश्चन, शेष बचे जो मेरे सोलह क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में दोस्तों मिल, मिलेगा आपको देखने के लिए, और तब जाके आपके कंप्लीट हो पाएंगे जो तीन चैप्टर आपके थे प्यारे। जो ये तीनों चैप्टर आप देख रहे थे कि ऐकिक नियम, <clears throat> ऐकिक नियम, एलसीएम और एचसीएफ और औसत जाके कंप्लीट होंगे, और एग्जाम में इनसे बाहर कोई क्वेश्चन आएगा नहीं। अगर इतना आप करके जाते हैं तो पूरा का पूरा नंबर पाएंगे दोस्तों। ऐसे ही नेक्स्ट चैप्टरों को भी हम सोल्यूशन आपको देते रहेंगे इसी चैनल पे, बिल्कुल आप जुड़े रहिए, अपने दोस्तों तक शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। बेस्ट सोल्यूशन दूंगा प्यारे, बेस्ट सोल्यूशन, इससे अच्छा सोल्यूशन आपको मिलेगा नहीं। और आप बिल्कुल अपना प्यार मुझे देते रहिए और मैं आपको ऐसे ही वीडियो पहुंचाता रहूंगा। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।